नमस्कार दोस्तों, आप सभी का मेरे YouTube channel Shoe n Dumbbell में हार्दिक स्वागत है। जैसा कि आप सभी लोगों ने थंबनेल में देख लिया होगा, Chest number या BIB NUMBER का पूरा डिटेल जानकारी इस वीडियो में मैं आप लोगों को देने जा रहा हूं। इस वीडियो को आओ शुरू से लेकर अंत तक पूरा अनकट देखिए। मैं आप लोगों को बिब से रिलेटेड, इस तरह का बिब होता है, बिब से रिलेटेड जिस जिस तरह का आप लोगों के दिमाग में उलझन है, मैं सबको क्लियर करने का पूरा प्रयास करूंगा। मैंने काफी marathon में पार्टिसिपेट किया है और वहां से मैंने जो अनुभव किया है, जो चीज सीखा है, जो मैंने आंखों देखा हाल देखा है, वो चीज मैं आप लोगों को बताऊंगा। तो आप लोगों से बस ये अनुरोध है कि वीडियो के अंत तक बने रहिए, ताकि आप लोग अगर पहला marathon भी अगर दौड़ने के लिए जा रहे हैं तो खासकर बिब से रिलेटेड किसी तरह का भी अगर दिमाग में अगर आप लोगों का सवाल है तो उसका जवाब लोगों को मिल जाए। तो सबसे पहला जो सवाल आप लोगों का दिमाग में यह आएगा कि यह बिब होता क्या है। BIB NUMBER या Chest number, जिस तरह से हम लोग का आधार कार्ड होता है, सेम उसी तरह से ये हम लोग का आइडेंटिटी कार्ड है एक marathon में पार्टिसिपेट करने के लिए। आप कोई सा भी marathon में पार्टिसिपेट करने जा रहे हो, वहां पे आपको BIB NUMBER लगेगा, बिना बिब का आपको दौड़ने के लिए नहीं मिलेगा। ये चीज आप पॉइंट गांठ बांध कर रख लो कि अगर आपके पास BIB NUMBER नहीं है आपको दौड़ने के लिए नहीं मिलेगा। और बिब से रिलेटेड जिस तरह, जिस, जिस तरह का फैसिलिटी होती है कुछ भी आपको नहीं मिलेगा। तो आपको BIB NUMBER, बिब तो चाहिए ही चाहिए। आपके पास दूसरा सवाल यह दिमाग में आएगा कि यह मिलता कहां से है। तो जब आप रजिस्ट्रेशन करते हो, कोई सा भी इवेंट हो, रजिस्ट्रेशन जैसे करते हो तो आपके फोन में आपको एक रजिस्ट्रेशन आईडी, ऑर्डर आईडी, इस तरह से एक नंबर आपको मिलेगा। आपको आपके नंबर पे आ जाएगा, फोन नंबर पे और मेल आईडी पर। वो नंबर लेकर के जहां पर भी बिब सेंटर है वहां आप जाओगे, वहां पे वो नंबर दिखाओगे, वो आपको इस तरह का बिब, इस तरह का बिब आपको दे देगा। तो आपको यह समझ में आ गया कि यह कैसे मिलता है, और यह भी आपको पता लग गया कहां से मिलता है। आपको बिब सेंटर एलोकेट रहता है, आपको इंफॉर्मेशन आ जाएगा कि यहां पर आपको बिब मिल रहा है, आप वहां, आपको वहां सिर्फ जाना है। उस टाइम के अंदर, अंदर, अं, अंदर में वो बता देंगे कि ये टाइम से ये टाइम के बीच में आपको मिलेगा, आप जाओ उस दिन उस टाइम के बीच में आपको आराम से मिल जाएगा। इसके बाद आपको दिमाग में आएगा सवाल कि इसका फायदा क्या है, अगर ये बिब नहीं है तो क्या नुकसान है। तो पहला फायदा यह है कि आपको अगर ये बिब है तो आपको दौड़ने के लिए मिलेगा, अगर आपके पास ये नहीं है तो आपको दौड़ने के लिए नहीं मिलेगा। आपको चाहे आप दुनिया का रैंक वन है, चाहे अपना देश का रैंक वन है, कोई मतलब नहीं है। अगर आपके पास ये है तो आपको दौड़ने के लिए देगा, नहीं है तो नहीं मिलेगा। आप देख लीजिए सारा marathon उठा करके सबके पास में चेस्ट में, में लगा करके दौड़ते हैं। चेस्ट में लगाइए, चाहे थाई के पास लगाइए, कहीं पर भी लगाइए, पर आपको, आपको बिब लेके जाना है। नोटिफिकेशन में लिखा रहता है कि आप चेस्ट पे लगाओ तो ज्यादा फायदेमंद है। चेस्ट पे लगाने से फायदा है। दूसरा फायदा जो है कि रास्ता में बहुत जगह में फोटो खिंचाता है, फोटोग्राफी होती है, तो अगर आपके चेस्ट के पास में इस तरह से लगा हुआ है तो आपका BIB NUMBER अगर ठीक से क्लियर कट आता है तो आपका BIB NUMBER के हिसाब से तीन चार फोटो आपको फ्री में मिल जाता है, जो कि बहुत सारे ऑर्गेनाइजर प्रोवाइड कराते हैं फोटो भी। आप इवेंट के खत्म होने के बाद में आपको फोटो भी आपका मिल जाएगा। इसके बाद में अगर बिब आपने जब रेस कंप्लीट कर लिया तो आपको बिब के को देख करके आपको जो भी ऑर्गेनाइजर ने फैसिलिटी रखी है इवेंट खत्म होने के बाद में, तो वो सब चीज आपको मिलता है। अगर आपके पास बिब नहीं है तो नहीं मिलता है। जैसे इसका एग्जांपल ले लेते हैं, इसको देखिए, यहां पर पहला ये वाला, इसमें आपको फूड का लोगो बना हुआ है यानी, और इसमें कट किया हुआ है, यानी कि आप जब खाना वाला काउंटर में जाओगे रेस खत्म होने के बाद में, तो बिब आप, आपके पास है, वो देखेगा कि ये अपने खाना अभी तक नहीं लिया है, जैसे ले लेगा उस पर एक मार्क लगा देगा, जैसे कि मैंने ले लिया था मार्क लगा दिया। दूसरा है जूस का, जूस का भी काउंटर रहता है, तो वहां पर भी कॉफी रहेगा या जूस रहेगा या चाय रहेगा, जो भी रहेगा, तो वहां पर आप जाओगे वो आपको दे देगा, वहां पर भी टिक मार देगा। और ये है लास्ट वाला, देखिए मेडल का है, तो मेडल भी आपने ले लिया, उसको टिक कर दिया। तो अगर आपके पास बिब नहीं है तो आपको खाना, पीने का और मेडल ये सब भी नहीं मिलेगा। तो बिब आपके पास होना ही चाहिए। कुछ ऑर्गेनाइजर इस तरह से कट मार्क कर देते हैं, देखिए इस तरह से कट मार्क कर दिए, अलग अलग लोग अलग करते हैं, जैसे कि ये वाला सिंपल साइड में ऐसे टिक कर दिया, तो पर वो लोग अपना अपने हिसाब से वो लोग ये सब चीज करते हैं, उन लोगों को समझ में आ जाए कि हमने ये सब चीज उन लोगों को दे दिया कि नहीं, जितने भी पार्टिसिपेंट आए हैं। अब सवाल आता है, बहुत लोग ये सवाल हमसे पूछते हैं और कि क्या हम लोग अपना बिब किसी और को दे सकते हैं क्या? तो ये गलती भूल कर भी मत कीजिएगा। अगर आप ये काम करते हुए पकड़ा जाते हैं तो हो सकता है कि आप सस्पेंड भी हो जाओ, क्योंकि ये बिब सिंपल ये कागज का टुकड़ा नहीं है, इसके साथ में आपका हर एक डिटेल इसके साथ अटैच है। जब आप फॉर्म भरते हो तो उस समय आप अपना नाम, पता, फोन नंबर, ईमेल आईडी, हर एक डिटेल डालते हो, फोन, आधार कार्ड, हर एक चीज अटैच रहता है। तो अगर आप गलती करते हो, पकड़ा जाते हो, तो आप बचने वाले नहीं हो। तो आप लोगों से यह अनुरोध रहेगा, तो अगर इस तरह का दिमाग के सवाल इस तरह का कोई करना सोच रहे हैं तो बिल्कुल भी ना करें। अब मैं आपको इसका लाइव एग्जांपल बता देता हूं कि कैसे ये चीज आपको ऑर्गेनाइजर को समझ में आएगा कि आप हो कि नहीं हो। जैसे कि ये आप पहला बिब देखिए, ये सबसे साधारण बिब है, इसमें कुछ भी ज्यादा नहीं है। पर जैसे ही इस बिब के बाद आपको मैं ये बिब दिखाता हूं, अब आपको समझ में आएगा डिफरेंस। देखिए ये बिब में कुछ है नहीं, इसमें देखिए इसमें क्यूआर कोड लगा हुआ है। ये क्यूआर कोड को जैसे ही स्कैन करता है पूरा डिटेल आपका आ जाएगा कि, कि आप ही हो कि नहीं। जैसे कि मैं वीरेंद्र कुमार महतो, मैं हूं कि नहीं हूं, ये क्यूआर कोड को जैसे ही स्कैन करेगा वो सब आ जाएगा। और इसको मैंने बोला था ना स्टार्टिंग में कि आपको आंखों देखा हाल बताऊंगा। अब देखिए ये है हमारा टीएसके का बिब, टीएसके 25K का। इसका यहां पर देखिए बारकोड लगा हुआ है। जितना बड़ा इवेंट रहेगा उतना बड़ा इवेंट में, में ज्यादा जगह में चेक पो, चेक पोस्ट रहेगा, चेकिंग पॉइंट रहेगा। इस इवेंट में 3 से 4 जगह में पॉइंट था जहां पर आपको चेक कर रहा था अलग अलग तरीके से। आपको ये देखेगा ये क्यूआर कोड को स्कैन करके, जैसे ही स्कैनर लगा के कोड स्कैन करेगा पूरा डिटेल आपका आ जाएगा, उसका लैपटॉप में या उसका स्मार्टफोन में, में आ जाएगा आपका फोटो के साथ में कि आप ही हो कि नहीं हो। अगर आप किसी और को अपना बिब दे करके भेज दिए हो, आपका फोटो तो वहां मिलेगा नहीं, वो ऐसे पकड़ा जाएगा। तो गलत काम बिल्कुल भी नहीं करना है। इतना डिटेल में मैं आप लोगों को समझा रहा हूं। यहां तक अगर आप लोगों ने वीडियो देख लिया है तो मैं आप लोगों से अनुरोध करूंगा कि मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा और लाइक कीजिएगा। अब क्या आता है कि आप लोगों ने अभी तक समझ लिया होगा कि बिब होता क्या है। बिब हमारा आइडेंटिटी कार्ड है marathon में दौड़ने का। मिलेगा कैसे? जब हम लोग रजिस्ट्रेशन करेंगे हम लोग को आईडी मिलेगा, उस आईडी को बिब सेंटर में लेके जाएंगे, वो आईडी दिखाएंगे, वो हमको दे देगा। इसके साथ में एक और सवाल आता है, क्या मेरा बिब कोई और आदमी कलेक्ट कर सकता है? तो हां, बिल्कुल कर सकता है। जो सेंटर वाले हैं वो सिर्फ आपका आईडी नंबर मांगेंगे और एक आइडेंटिटी कार्ड मांगेंगे। आप उनको अपना आइडेंटिटी कार्ड दे दो और आईडी नंबर दे दो, वो आपको बिब दे देंगे। तो आप अपने फ्रेंड को, अपना रिलेटिव को, किसी को भी भेज करके अपना बिब, मान लीजिए कि आप नहीं पहुंच पा रहे हो टाइम पर या कोई तरह का समस्या आ गया, तो आप किसी और से भी बिब कलेक्ट करवा सकते हो। इसके अलावा आपने फायदा समझ लिया कि आप जब दौड़ोगे तो ये बिब के पीछे में देखिए एक चिप लगा रहता है, इसमें देखिए चिप लगा रहता है। ये वाला में हल्का पतला है, इसमें मोटा है। पतला मोटा से कोई मतलब नहीं है, सबका फंक्शन एक ही है कि जब आप रेस कंप्लीट करते हो तो आपका टाइम वो बताता है कि आपने कितना टाइम में फिनिश किया है। तो बिब का फायदा यह है कि आप रेस कंप्लीट करोगे तो आपको टाइम बताएगा। बिब आपके साथ है तो आपका रास्ता में जो फोटो खिंचाएगा वो फोटो आपको मिल जाएगा। इसके अलावा जब आपका इवेंट खत्म होता है, इवेंट जब खत्म होता है तो आपको इस तरह से खाना पीना मेडल वगैरह भी सब मिल जाता है। तो ऑल टुगेदर इतना कुछ चीज है बिब से जुड़ा हुआ। अगर कुछ चीज रह गई हो, कोई इस तरह का समस्या बचा हुआ हो, तो आप मुझे मैसेज कर सकते हो, कॉल कर सकते हो। मेरे चैनल के अबाउट सेक्शन में मेरा नंबर दिया हुआ है, वहां पर आप जाकर के नंबर ले लीजिए और मुझे कॉल कीजिए, मुझे मैसेज कीजिए। मुझसे जितना बन पड़ेगा मैं आप लोगों को मदद करूंगा। मैंने एक व्हाट्सएप ग्रुप बनाया है ड्रीम रनर बोल करके, आप उस व्हाट्सएप ग्रुप में भी ज्वाइन कर सकते हैं। और मुझे सपोर्ट करने के लिए मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए। इतना दूर तक वीडियो देखने के लिए आपका दिल से धन्यवाद।